बंसुन सत्र में आप सबका स्वागत है शावन का पवित्र मास चल रहा है और इस बार तो डबल सावन है और इसलिए सावन की अवधी भी जड़ा ज़ादा है और सावन मास पवित्र संकल्प के लिए पवित्र कारियों के लिए बहुत उत्तम माना जाता है और आज जब लोगतंत्र के मंदीर में इस सावन के पवित्र मास में मिल रहे हैं तो ये लोगतंत्र का मंदीर ऐसे अनेक पवित्र कारियों करने के लिए इससे बड़ा उत्तम अवसर नहीं हो सकता है मुझे विश्वास है कि सभी मानिय सावसद मिल करके इस सत्र का जनहित्म सरबाधीक उप्योग करेंगे संसद की जो जिम्मेवारी है और संसद में हर संसद की जो जिम्मेवारी है ऐसे अनेक कानूनों का बनाना उसकी विस्तार से चर्चा करना बहुती आवशक है और चर्चा जितनी जादा होती है चर्चा जितनी जादा पहनी होती है उतना जनहित्में दूर गामी परणाम देने वाले अच्छे निर्णे होते हैं सदन में जो माननी सांसद आते हैं वो धर्ती से जुड़े हुए होते हैं जनता के दुख दर्त को समझने वाले होते हैं और इसलिए जब चर्चा होती है तो उनकी तरब से जो विचार आते हैं वो जड़ों से जुड़े हुए विचार आते हैं और इसलिए चर्चा तो सम्र्द होती है, निरने भी ससक्त होते हैं, परणामकारी होते हैं, और इसलिए मैं सभी राजनितिक दलों को, सभी मानने सांसदों को इस सत्र का भरपूर उप्योग करके जन हित के कामों को हम आगे बढ़ाएं, यह सत्रा अनेक रूप से महत्वका भी है, क्योंकि इस सत्र में जो बिल आये जा रहे हैं, वो सीधे सीधे जनता के हितों से जुड़े हुए हैं, हमारी युवापीडी जो पूरी तरह डिजिटल वर्ल्ड के साथ एक प्रकारते नेत्रुत्व कर रही है, उस समय देटा प्रोटेक्शन बिल देश के हर नागरी को एक नाया विश्वास देने वाला बिल है, और विश्व में भारत की प्रतिष्ठा बढ़ाने वाला बिल है, उसी प्रकारते नेशनल रिसर्ट फाउंडेशन, ये बिल लेनारेप, नई सिक्षानिती के संदर्व में एक बहुत बड़ा एहम कदम है, और इसका उप्योग अनुसांदान को बद लेना, इनोवेशन को भल देना, रिचर्च को भल देना, और हमारी उवा पीड़ी जो विश्व के अंदर नए उपक्रमों के द्वारा विश्व का नेत्रुत्व करना का सामर्त रखती हैं, उनके लिए बड़ा आउसर देख करक जनविश्वास बिल, सामान्य बानवी के परति भरोसा करना, अनेक कानूनों को डिक्रिमिल्राज करना, इस मुहिम को आगे बढ़ाने वाला इबिल, उसी प्रकार से, जो पुराने कानून है, उनको खतम करने के लिए भी, एक बिल में प्रावधान किया जा रहा है, हमारे यहां सद्यों से एक परंपरा रही है, कि जब विवाद हो, तो सम्वाद से सुलजाय जाए, मिडियेशन की परंपरा हमारे देश की बहोत सद्यों पुरानी है, उसको अब कानूनी आधार देते हुए, मिडियेशन बिल नाने के दिशा में इस सत्र का बहुत बड़ा उप्योग है जो अनेक विवादों से सामान्य से सामान्य मानवी से ले करके असामान्य संजोगों को भी मिल बैठ करके सुल जाने का एक मजबूत न्जीव बढाएगा इसी प्रकार से डेंटल मिशन को लेकर के एक बिल जो हमारे डेंटल कॉलेजिज के लेकर मेडिकल के छात्रों के लिए एक नई व्यवस्ता को आकार देगा ऐसे अनेक महत्वपूर्ण बील इस बार इस सत्र में संसज में आ रहे हैं तब ये जन हितके हैं ये युवा हितके हैं ये भारत के उजवल भविश्य के लिए हैं मुझे विश्वास है कि सदन में गंबीरता पुर्वगिन बिलो पर चर्चा करके हम बहुत तेजी से राष्ट हित के महत्वपूर्ण कदमों को आगे बढ़ाएंगे साथियों आज जब मैं आपके बीच आया हूं इस लोकतंत्र के मंदीर के पास खड़ा हूं तब मेरा रदय पीड़ा से भरा हुआ है क्रोध से भरा हुआ है मनिपूर की जो घटना सामने आई है किसी भी सब्वे समाज के लिए ये शर्मसार करने वाली घटना है पाप करने वाले गुना करने वाले कितने हैं कौन है वो अपनी जगापे है लेकिन बेज्जती पुरे देश की हो रही हैं एक सो चालिस करोड देश वाच्यों को सर्मसार होना पड़ रहा है मैं सभी मुख मंत्रियों से आगर करता हूं कि वे अपने राज्य में कानून व्यवस्ता को और मजबूत करें खास करके हमारी माता और बेहनों की रक्षा के लिए कठोर से कठोर कदम उठाएं गटना चाहे राजस्तान की हो जटना चाहे चत्तिश गट की हो गटना चाहे मनिपूर की हो इस देश में हिंदुस्तान के किसी भी कोड़े में किसी भी की राज्य सरकार में राज नीतिक वाद विवाद से उपर उठ करके कानून व्यवस्ता का महत्माएं नारी का सम्मान और मैं देश वाज्यों को भी स्वाद दिलाना चाहता हूं किसी भी गुनेकार को बक्षा नहीं जाएगा कानून अपनी पूरी शक्ती से पूरी सक्ती से एक के बाद एक कदम उठाएगा मनिपूर की इन बेटियों के साथ जो हुआ है इसको कभी माप नहीं किया जा सकता है बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों